Good morning, class 3. This is our future step book and today we will read chapter number 11, The Tale of Peter Rabbit. Peter Rabbit की कहानी पढ़ेंगे हम लोग, जिसको लिखा है बिट्रिक्स पॉटर ने। Look at the picture. This story is about rabbit and his family. एक कहानी रैबिट की है और उसकी फैमिली की है। तो चलिए पढ़ते हैं हम कहानी। Once upon a time there were four little rabbits. Their name were Flospy, Mospy, Cottontail and Peter. ठीक है, एक समय की बात है, एक चार छोटे रैबिट थे जिनके नाम थे Flospy, Mospy, Cottontail and Rabbit. They lived with their mother underneath a root of very big tree. वो तीन चारों अपनी मम्मी के साथ एक बड़े पेड़ की जड़ के नीचे रहते थे, यानी कोई बहुत बड़ा पेड़ होगा उसके नीचे वो लोग रहते थे। Now my dear, said old Mrs Rabbit one morning, you may go into the field or down the lane, but don't go into the Mr. McGregor's garden. Your father had an accident there. He was put in a pie by Mrs. McGregor. तो एक दिन सुबह उनकी मम्मी कहती है कि मेरे प्यारे बच्चों, आप लोग फील्ड में जा सकते हो, नीचे लेन में जा सकते हो, लेकिन भूल कर भी मिस्टर मैकग्रेगर के गार्डन में मत जाना, क्योंकि वहाँ पे एक एक्सीडेंट हो गया था। आपके फादर को पकड़ के उनकी पाई बना ली गई थी। किसने बनाई थी? मिसेस मैकग्रेगर, यानी कि मिस्टर मैकग्रेगर की वाइफ ने। तो आपके पापा के साथ एक्सीडेंट हो गया था, उनको पकड़ लिया गया और पापा वापस लौट के नहीं आए। तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि मिस्टर मैकग्रेगर के मैकग्रेगर के गार्डन में नहीं जाना है। Now run along and don't get into mischief, I am going out. फिर उनकी मम्मा जो है मिसेस रैबिट कहती हैं ठीक है, अब आप लोग सब एक साथ जाओ, लेकिन कोई भी शोर शराबा नहीं करना, कोई भी शैतानी नहीं करना, मैं जा रही हूँ। Then old Mrs Rabbit took a basket and an umbrella and went through the wood to the baker shop. Mrs Rabbit ने अपना बास्केट उठाया, अपना अम्ब्रेला उठाया और फिर वो जंगलों से होती हुई बेकर शॉप पे पहुंच गई। She bought a loaf of brown bread and five currant buns. और उन्होंने क्या ख़रीदा? एक लोफ ख़रीदा ब्राउन ब्रेड का और फाइव करंट बंस खरीदे।
Floppy Mopsy and the Cotton Tail who were good little bunnies went down the lane to gather blackberries. और जो फ्लॉस्पी मॉस्पी और कॉटन टेल थे, ये अच्छे बच्चे थे, अच्छे बनीज थे। तो वो लोग कहाँ चले गए? लैंड में चले गए और अपना ब्लैकबेरी गैदर्ड करने लगे। But Peter was who was very naughty लेकिन जो पीटर था उनमें से सबसे ज़्यादा नॉटी था। Run straight away to Mister McGregor's garden और वो मिस्टर मैकग्रेगर के गार्डन में चला गया, सीधा वहीं गया और कहीं नहीं गया। He sneaked under the gate और वो गेट के नीचे से आ, होता है ना एकदम ही जैसे छोटी सी जगह रहती है और कोई भी एनिमल हो जस्ट लाइक ए कैट होती है रैबिट होती है तो उसके नीचे से चले जाते हैं ठीक है? तो वो भी उस गेट के नीचे से चला गया। First he had some lettuce and some French bean and then he ate some radish and then feeling rather sick. अब उसने क्या किया वहाँ जाते कुछ लेटस खा लिए फिर फ्रेंच बीन्स भी खा ली उसके बाद कुछ रेडिश भी खा ली और उसके बाद थोड़ा सा उसको फीलिंग होने लगी मतलब कुछ अजीब सा जैसे जब आप लोग भी जब ज़्यादा खा लेते हो कैसा फील होता है तो वैसा उसको फील होने लगा। He went to look for some parsley. अब वो कुछ देख देख रहा है कि पार्सली भी कुछ खाने को मिल जाए। तो पार्सली क्या है देखो बेटा यहाँ पे, a plant with the white flower and aromatic leaves. White flower होते हैं उसके और उसके खुशबूदार लिप्स होती है, तो उसको भी वो देख रहा है। But round the end of cucumber frame who should he meet but Mister McGregor. अब वो आगे जा रहा है तो अब वो कुकुम्बर की फ्रेम आती है, ठीक है। कुकुम्बर फ्रेम मतलब कुकुम्बर भी लगा हुआ है वहाँ पे, जैसे वो आगे जाता है तो उसको मिस्टर मैकग्रेगर दिखाई देते हैं। Mister McGregor was on his hand and knee planting young cabbage. अब वो क्या कर रहे थे, नीचे बैठ के छोटे कैबेज को प्लांटिंग कर रहे थे, लगा रहे थे। He jumped up and run after Peter, और जैसे ही उन्होंने पीटर को देखा तो वो उछले और उसके पीछे चले गए। Waving a rag and calling out stop thief. उनके हाथ में क्या था, रैक था, उसको रैक को पीछे पीछे लेते हुए और जोर से चिल्ला चिल्लाते गए कि चोर तुम रुक जाओ, मेरे यहाँ चोरी करने आए हो। Peter was most dreadful frightened. He rushed all over the garden for he had forgotten the way back to gate. अब वो जो था बेचारा पीटर बहुत ज़्यादा डर गया और वो बहुत ज़ोर से भागा, पूरे गार्डन में भाग गया, लेकिन उसे कोई जाने का रास्ता दिखाई नहीं दिया, भूल गया वो। He lost one of his shoes among the cabbage and the other shoes among potatoes. वो इतना तेज भागा कि उसका शूज़ भी रिमूव हो गया। एक तो कैबेज जहाँ कैबेज थे वहाँ चला गया, एक पटेटोज जहाँ पे उगे हुए थे वहाँ चला गया। He run on and went faster और वो भागता ही गया, भागता ही चला गया। But unfortunately he run into the gooseberry net and got cut और लेकिन फिर वो लास्ट में कहाँ गया? गूसबेरी की, जहाँ पे गूसबेरीज लगी हुई थी छोटे छोटे झाड़ थे, उसमें जाके फंस गया वो। Peter thought his end was near and shed big tears, but his sobs were overheard by some friendly sparrows who flew to him in the great excitement and begged him to save himself. ठीक है, पीटर अब जब वो उस झाड़ में फंस गया गुजबेरी के, तब उसको लगा कि मेरा तो एंड बहुत ही नज़दीक आ रहा है, मैं तो मरने वाला हूँ। और वो बेचारा रोने लगा। और उसका रोना किसने सुना? उस जो फ्रेंडली स्पैरो थी, उस कहीं बैठी हुई थी, उस और उन्होंने उन्होंने उसने कहा कि तुम अपने आप को बचाओ, तुम सेव करो। और बहुत एक्साइट थी, उसको बोले कि तुम अपने आप को सेव करो, बचाओ, कुछ करो। फिर क्या हुआ? Mister McGregor came up with a sieve. अब मिस्टर मैकग्रेगर पर एक सीव लेके आ गए, चलनी लेके आ गए, which he plan to pop upon the top of Peter. और उनका प्लान था कि इस चलनी को क्या करना है, पीटर के ऊपर रख देना, अब फिर वो भाग के जाएगा कहाँ। But Peter wriggled out just in time, लेकिन तभी पीटर उसी समय बचकर निकल गया। He rushed into the tool shed and jumped into the can. वो जल्दी से कहाँ गया, टूल शेड में चला गया और उधर से जंप करता हुआ एक कैन में चला गया। Mister McGregor was quite sure that Peter was somewhere in the tool shed. अब मिस्टर मैकग्रेगर श्योर थे कि जरूर पीटर इस टूल शेड में ही होगा। Perhaps hidden underneath a flower pot, शायद इस फ्लावर पॉट के नीचे छुपा हो। He began to turn them over carefully, looking under each. अब उन्होंने क्या किया, सब जगह देखना शुरू कर दिया। हर एक जगह, हर एक जगह के नीचे उन्होंने उस टूल शेड में जहाँ जहाँ था उन्होंने देखना स्टार्ट कर दिया। Soon Peter sneezed curtesy school. अब अचानक पीटर को छींक आ गई और उसके मुंह से कुछ आवाज़ निकली। Mister McGregor was after him in no time. और मिस्टर मैकग्रेगर से जहाँ से आवाज़ आई वहाँ पे उन्होंने उसका पीछा करना शुरू कर दिया। And tried to put his foot upon the Peter, और कोशिश की कि अपना पैर उस पीटर के ऊपर रख दे। वो jumped out of a window, और पीटर क्या हुआ, जल्दी से एक विंडो के थ्रू बाहर चला गया, जंप लगा दिया। अब सेटिंग थ्री प्लांट, और <clears throat> कुछ प्लांट थे उनके ऊपर जाके वो गिर गया। The window was too small for Mister McGregor and He was tired to running after Peter और जिस विंडो से पीटर गया वो तो मिस्टर मैकग्रेगर के लिए बहुत छोटी थी, लेकिन मिस्टर मैकग्रेगर ने भी उन, उसका पीछा करना नहीं छोड़ा, वो भी उसके पीछे भागते चले गए। He went back to his home work जब पीटर उनके पकड़ में नहीं आया तो वापस वो अपने काम पे लौट आया, वापस अपना काम करना शुरू कर दिया। Peter sat down to rest और पीटर को अभी रास्ता नहीं मिला है, वो भी बेचारा रेस्ट करने के लिए बैठ गया। He was out of breath and trembling with fright और वो बेचारा क्या वो मतलब बहुत हाँफ रहा था वो और काँप भी रहा था, क्योंकि डर लगा हुआ था ना उसको कि मैं पकड़ा ना जाऊँ, कहीं मेरी भी पाई ना बन जाए, जैसे उसके फादर की बन गई थी। And he had not the least idea which way to go और उसको बेचारे को कुछ भी आइडिया नहीं था कि वो जाए तो जाए कहाँ। After a time he began to wander about going lippity lippity not very fast and looking all around अब क्या किया, उसके थोड़ी देर बाद उसने धीरे धीरे चलना शुरू किया। ठीक है, और चारों तरफ़ देख रहा है वो और धीरे धीरे चल रहा है। He found a door in a wall but it was locked and there was no room for a fat little rabbit to sneeze underneath. अब उसने एक डोर देखा एक वॉल में, लेकिन उसमें तो क्या हुआ, लॉक्ड रखा हुआ, लॉक्ड था लगा हुआ, और कोई ऐसा था भी नहीं कि जहाँ से ये रैबिट जा सके। And old mouse was running in and out over a stone doorstep, carrying peas and beans to her family in the wood. Peter asked her the way to the gate, but uh, she had such a large pea in her mouth and she could not answer. अब पीटर ने देखा कि एक माउस है, एक बूढ़ा माउस है जो कभी इधर कभी उधर आ रहा है, कोई कोई स्टोन का कोई डोर स्टेप है वहाँ से, और उसके मुँह में पीस है, बीन, बीन्स है जो अपनी फैमिली के लिए वो कलेक्ट कर रहा है। अब पीटर ने उससे पूछा कि रास्ता कहाँ है जाने का, मुझे बताओ, लेकिन वो पी जो था उसका, उसके मुँह में इतना बड़ा था कि वो आंसर नहीं दे पाई उसके, उसका जो क्वेश्चन था पीटर का। He went back toward the tool shed. अब वो फिर से बेचारा टूल शेड में चला गया। But suddenly quite close to him, पर वो जैसे उसके पास गया, he heard the noise of ho scratch scratch scratch, उसको एक आवाज़ सुनाई दी स्क्रच स्क्रच की। Scared underneath the bushes, but soon as nothing happened he came. Okay, तो उसको क्या हुआ, कुछ आवाज़ सुनाई दी बुशेस से, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ जब वो नीचे आया। ठीक है, जब वो आया, he climbed upon a wheelbarrow and peeped over. अब वो जल्दी से क्या हुआ, व्हील बैरो पे चला गया।
And peeped over, और उसके ऊपर से देखने लगा। The first thing he saw was Mister McGregor sowing onions. उसने देखा कि मिस्टर मैकग्रेगर हैं जो अनियंस को सोइंग कर रहे, बो रहे हैं। His back was turn toward, और उसकी जो पीठ है मिस्टर मैकग्रेगर की वो उसके पीछे है, तो इसका मतलब मिस्टर मैकग्रेगर उसको देख नहीं सकते हैं। And beyond him was gate, और उसके बगल में ही क्या है, गेट है। Peter got down very quietly off the wheelbarrow. अब जो पीटर है चुपचाप व्हील बैरो से नीचे उतरा and started running as fast he could go, और इतना तेज भागा जितना तेज वो भाग सकता था। Along a straight walk behind some black currant bushes, और जो ब्लैक करंट बुशेस थी उसके सीधा एकदम शायद गेट होगा, तो वो वहाँ भागता भागता चला गया जितना तेज वो भाग सकता था। Mister McGregor caught sight of him at the corner, और मिस्टर मैकग्रेगर की भी उस पर नज़र पड़ गई पीटर के ऊपर। But Peter did not care, लेकिन पीटर ने उसकी कोई केयर नहीं की, वो तो केवल क्या हुआ भागता ही चला गया। He slipped underneath a gate and was safe at last in the woods outside the garden. और वो इतना तेज भागा कि गेट के नीचे से स्लिप करता हुआ अपने आप को बचाता हुआ वो जंगल से होता हुआ गार्डन में इतना चला गया। Peter never stop running और looked behind him till he got home to the big tree. अब पीटर ने जब तक भागना नहीं छोड़ा और पीछे मुड़ के भी नहीं देखा जब तक कि वो अपने घर नहीं पहुंच गया। ओके, चलिए अब देखते हैं question answer. Test your mind. There were four little rabbits. Your father had an accident there. He rushed into the tool shed. An old mouse running in and out over the stone doorstep. Peter got down very quietly off the wheelbarrow. Okay, now see the your fill in the blanks. देख लीजिए fill in the blanks आप। इसके बाद है आपका ट्रू फॉल्स। और ट्रू फॉल्स बेटा जब क्वेश्चन आंसर आप सब बुक रीड कर लेते हो अच्छे से तो ट्राई करिए कि ट्रू फॉल्स है, fill in the blanks exercise है, आप अपने से कर सकें। चलिए क्वेश्चन आंसर अभी सेंड हो जाएंगे आपके। You see the question answer very carefully. Lesson 11, the tale of Peter Rabbit.
Okay, तो ये हमारा लेसन फिनिश हो गया class three. Good bye and take care, bye bye.